अब आमरे मन आगे बढ़ा और देख़ाब की रभी कर तिलहनी फसिल मन में कौन-कौन फसिल है वो कर खेटी केसन करल जाै उपजा के केसन बढ़ाल जाए और उमन में जे लागते पिलवा मन, बेमारी मन से के दूर केसन करल जाए तो सोब से आगे हमरे मन देखब कुसुम फसिल कर बारे में इकर लगिन उन्नत प्रभेदा है ए तीन सो अक्षागिरी उनसट दू एक इकर लगिन खेत कर तैयारी इकर लगिन अगाईत धान कर कटनी कर अलबा दे दू तिन धाँ जोईत देख चाही और पाटा देख नी भुलेग चाही इकर बुने कर बेस बिरा है अक्टूबर कर दोसर हफता से नवंबर कर पहिल हफता तक भाई जदी एद का जाड़ होय जैल तो इकर अक्षाग में खराब परभाव पड़ेल अब भीहिन कर दर 15-20 किलोग्राम प्रती हेक्टर होयल दर कर दूरी दर से दर कर दूरी 30-45 सेंटीमीटर रह ले इकर उपजा बेस होयल उपजा बेस होई और बढ़िया होई इकर ले उर्वरक कर परयोग कर एक है तो उर्वरक कर परयोग कतना कर एक चाही 20 अनुपात 20-20 किलोग्राम N-P-K प्रती हेक्टर 25 किलोग्राम यूरिया 45 किलोग्राम डी एपी और 34 किलोग्राम म्यूरेट अफ पोटास इसोब के दर से बुनेक बेरा परयोग करें अब निकाई और गुड़ाई सुरू सुरू में इकर बढ़वाईर असे असोयल सहे लगिन इकर खेत में खरपतवार बेसी होय जैल इकर रोग थाम लगिन एक महिना कर भित्रे इकर निकाई गुडाई करते रहेग चाहिए पोधा कर संड्रक्षन इफसिल में बेमारी चहे पिलवा मन कमे लागे ना मुदा कखनो कखनो कोनो कोनो बेमारी होय जैल तो इकर रोग थाम लगिन 35 इसी कर छिड़काओ 15 दिनक भित्रे दूधाओ गेर देवे